आज हम लोग हैं जंतर मंतर पर, हमारे साथ हैं शबीना खान जी। शबीना खान जी जो बहुजन मूवमेंट्स को बढ़ाने का काम करती हैं, एनजीओ चलाती हैं और समाज सेवी हैं, बहुत अच्छी। शबीना जी, आपका पहले हमारे चैनल में स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया।
शबीना जी, जो तीन तलाक का जो डिसीजन है, सरकार बोलती है बहुत अच्छा काम कर रहा है, जो मुस्लिम समाज है वो क्या बोलता है इसके ऊपर?
देखिए, सरकार ने जो इंस्टेंट 3 तलाक को बंद किया है, ये बहुत काबिल तारीफ़ है, लेकिन सरकार ने पूरी तरह से बिल में प्रावधान नहीं रखा है कि अगर 3 तलाक होने के बाद अगर आदमी जेल चला जाता है तो उस आदमी को 3 साल की सज़ा अगर हो जाती है तो उसके बाद उसके बच्चों और बीवी का भरण पोषण कौन करेगा, यानी कि उनका मेंटेनेंस कौन देगा, यानी तब भी तो वो रोड पे आ जाएंगे। यानी कि आप इधर से अगर आप एक तरह से हेल्प कर रहे हो मुस्लिम महिलाओं के, तो दूसरी तरफ भी मुस्लिम महिलाएं हेल्पलेस हैं, तो उसके लिए भी आपको एक बिल पास करना चाहिए था और उनका महीने का कुछ गुजारा भत्ता जो था वो आप देने का प्रावधान रखते हैं ताकि उनको बाद में कोई परेशानी नहीं होती। अगर आदमी 3 साल नहीं 4 साल के लिए जेल चला जाता है तो कोई परेशानी नहीं होती। दूसरी बात, मुस्लिम हस्बैंड को
आपने बोला कि उनका भत्ता का कुछ ना कुछ इंतजाम करना चाहिए, इसके मतलब में आपको लगता है कि तीन तलाक जो डिसीजन है वो सही है?
नहीं, 3 तलाक इंस्टेंट तो कुरान और हदीस में भी नहीं है, 3 तलाक मना ही है मुस्लिम उसमें भी।
जी। जबकि जितने भी मौलवी काजी हैं वो लोग सब बोल रहे हैं कि जो डिसीजन है ये अच्छा डिसीजन नहीं है।
देखिए, मौलवी काजी क्या बोलते हैं वो मुझे नहीं पता, मुझे इतना पता है कि ये मुसलमान भी नहीं चाहता कि एक साथ 3 तलाक कोई किसी को दे, क्योंकि एक साथ 3 तलाक हमेशा गुस्से में ही होता है और फैमिली बिखर जाती है। तो जो प्रोविज़न है 3 तलाक इन 3 मंथ्स, यानी 1 मंथ्स में एक तलाक होता है, उसके बाद भी हस्बैंड वाइफ साथ में रहते हैं, इस तरह से 3 महीने गुजर जाते हैं, तो फिर लास्ट में 3 तलाक अगर वो देना चाहें तो दे सकते हैं, अदरवाइज़ दोनों फिर साथ में रह सकते हैं। ये प्रोविज़न है इस्लाम में। अब इंस्टेंट 3 तलाक सरकार ने बंद किया है, लेकिन 3 साल की जो सज़ा रखी गई है वो प्रावधान भी गलत है थोड़ा बहुत, क्योंकि नॉन मुस्लिम जो होता है उसको 1 साल की सज़ा है इसी मसले पे, हस्बैंड वाइफ के मसले पर, और जो मुस्लिम मर्द है, शौहर है, उसको 3 साल की सज़ा दे रहे हैं इस बिल और इस एक्ट में। यानी कि ये आर्टिकल 14 और 15 का पूरी तरह से वॉलेशन है, यानी कि नाइंसाफ़ी हो रही है मुसलमान मर्दों के साथ, तो ऐसा सरकार को नहीं करना चाहिए। तो वो सज़ा बहुत ज़्यादा दे दी है। उसके बाद अगर आदमी 3 साल के लिए जेल चला जाता है तब औरत का मेंटेनेंस कौन देगा, इस पर सरकार को सोचना चाहिए। तो ये पूरी तरह से बिल, मुझे नहीं लगता कि वो बिल आगे कोई प्रावधान है बिल में या कुछ ऐसा है, तो वो बिल बेकार है फिर इस तरह से। अगर फिर भी मुस्लिम महिलाएं परेशान हैं या उनके बच्चों को स्कूल से निकाल दिया जाएगा तो क्या सरकार जिम्मेदार होगी? नहीं होगी ना। तो सरकार को कुछ रखना चाहिए कि महीने का उस औरत को जैसे विधवा पेंशन मिलता है, ऐसे तलाकशुदा औरतों को भी पेंशन मिलना चाहिए।
जी, आप थे हमारे साथ शमीना खान जी, जिन्होंने बताया कि मुस्लिमों के ऊपर तीन तलाक के ऊपर क्या होना चाहिए डिसीजन।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।